राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपके लिए लाई हूँ माघ मास स्नान कब से शुरू है और माघ मास स्नान का महत्व क्या है, माघ मास स्नान से किस पुण्य की प्राप्ति होती है। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, अब आप हमारे साथ फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुने ताकि आपको माघ मास स्नान के महत्व का अच्छी प्रकार से पता लगे और आपको पुण्य फल की प्राप्ति हो, आपकी मनोकामना पूरी हो। बंधुओं, माघ मास का स्नान हर मनुष्य को करना चाहिए। माघ मास स्नान से मनुष्य दीर्घ आयु को प्राप्त होता है, मनुष्य को स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति होती है और साथ ही अच्छे सौभाग्य की प्राप्ति होती है। माघ स्नान करने वाले मनुष्यों के जाने अनजाने में किए गए पापों से मुक्ति हो जाती है। बंधुओं, जब दुर्भाग्य मनुष्य का पीछा नहीं छोड़ रहा होता तो माघ स्नान करने से दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है। श्री हरि की प्राप्ति के लिए माघ मास स्नान से अच्छा महीना कोई भी नहीं है। बंधुओं, माघ मास स्नान 2021 में 28 जनवरी को शुरू हो रहा है, क्योंकि बंधुओं 28 जनवरी को पौष पूर्णिमा है। बंधुओं, कहा जाता है कि जो पौष पूर्णिमा का दिन होता है वह सांझा होता है। उस दिन से ही माघ मास स्नान शुरू गिना जाएगा। बंधुओं, जो मनुष्य पूर्णिमा के दिन स्नान शुरू ना कर पाए वे 29 जनवरी शुक्रवार से भी माघ मास स्नान आरंभ कर सकते हैं। बंधुओं, 28 जनवरी गुरुवार के दिन प्रातः जल्दी उठें और गंगा जल मिलाकर पानी में स्नान करें और स्नान करने के बाद दाहिने हाथ में थोड़ा सा जल, चावल और फूल लेकर भगवान श्री विष्णु के सामने संकल्प करें कि मैं अपना नाम लें, अपना गोत्र बोलें और अपने शहर का नाम लें कि मैं माघ मास स्नान आरंभ कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और वह जल भगवान के सामने छोड़ दें। बंधुओं, जो मनुष्य माघ मास में स्नान करते हैं उन्हें बहुत अधिक पुण्य की प्राप्ति होती है।
बंधुओं, कहा जाता है कि हिंदू धर्म में चार महीनों का स्नान आया है। बंधुओं, माघ मास स्नान, बैसाख मास स्नान और फिर सावन मास स्नान और फिर कार्तिक मास स्नान। बंधुओं, परंतु माघ मास स्नान को बहुत ही उत्तम माना गया है, जो कि भगवान विष्णु को अति प्रिय है। कहते हैं माघ मास में किसी भी तीर्थ में स्नान करें, बहुत ही अधिक पुण्यदायी होता है। बंधुओं, जल स्वभाव से उज्जवल, निर्मल, शुद्ध, मल नाशक और पापों को धोने वाला है। जल सब प्राणियों का पोषण करने वाला है, ऐसा स्वयं वेदों ने कहा है। मकर राशि के सूर्य माघ मास में गौ के पैर डूबने योग्य जल में भी यदि स्नान किया जाए तो मनुष्य स्वर्ग को प्राप्त होता है। चाहे माघ मास में थोड़ा सा ही दान करें, वह मनुष्य भी धनी और दीर्घ आयु हो जाता है। जो कोई माघ मास में स्नान करता है, वह प्रतिदिन हजार स्वर्ण मुद्रा दान का फल प्राप्त करता है, हजार कपिला गोदान का फल प्राप्त करता है। बंधुओं, जो मनुष्य माघ मास में सूर्योदय से पहले उठकर शीतल जल में स्नान करते हैं, वे चिरकाल तक स्वर्ग में निवास करते हैं, अर्थात दुखों की तो उन पर छाया भी नहीं पड़ती। बंधुओं, माघ मास स्नान के समय थोड़ा सा गंगा जल नहाने के पानी में डाल लें और पूर्व दिशा की ओर मुंह करके स्नान करें। नहाते समय माँ गंगा का ध्यान करें और हर हर गंगे बोलते हुए स्नान करें। बंधुओं, गंगा स्नान का पूर्ण फल आपको सिर्फ ऐसा करने से प्राप्त होगा। बंधुओं, स्नान के बाद भगवान विष्णु की या फिर भगवान कृष्ण की विधि विधान से पूजा करें। भगवान को फूल और तुलसी दल अवश्य अर्पित करें। यदि फूल ना मिले तो तुलसी दल तो भगवान को जरूर चढ़ाएं, जो कि भगवान विष्णु को बहुत ही प्रिय हैं। बंधुओं, चाहे तुलसी के पत्ते सूखे हुए ही क्यों ना हो, क्योंकि इस मौसम में कई बार तुलसी बिल्कुल सूख जाती है। बंधुओं, यदि आप सूखे हुए तुलसी के पत्ते भी भगवान को अर्पित करेंगे, भगवान फिर भी आपसे प्रसन्न होंगे। बंधुओं, हो सके तो तुलसी के पौधे के पास बैठकर श्रीमद् भागवत गीता का एक अध्याय रोज सुने या पढ़ें। बंधुओं, ऐसा करने से भी आपकी हर इच्छा पूरी होगी। जो इच्छा भी आपकी है उसे अपने मन में भगवान के सामने कहें। देखना माघ महीने में ही आपकी इच्छा पूरी जरूर होगी। पर बंधुओं, पूरे विश्वास और सच्ची भावना से ही ये सब करेंगे तभी आपकी इच्छा पूरी होगी। बंधुओं, नारायण अर्थात श्री हरि को पाने का सुगम मार्ग माघ मास स्नान ही है। बंधुओं, यदि आप पूरा मास माघ स्नान नहीं कर सकते तो सिर्फ एक दिन पवित्र नदी में सूर्योदय से पहले उठकर स्नान जरूर करें। बंधुओं, इस स्नान का फल मैं आपको बता चुकी हूँ। माघ मास में तिल, गुड़, जलाने की लकड़ी, कंबल, जूते, ऊनी वस्त्र का दान देना अति पुण्यदायी होता है। मत्स्य पुराण के अनुसार माघ मास की पूर्णिमा को ब्राह्मणों को ब्रह्म वैवर्त पुराण का दान अवश्य करें। ऐसा करने से ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। बंधुओं, माघ मास में हो सके तो एक समय भोजन करें और ये भोजन सूर्यास्त से पहले करें। बंधुओं, ऐसा करने से मनुष्य धनी होता है। माघ मास में द्वादशी का व्रत, मंगलवार और गुरुवार के व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। बंधुओं, माघ मास में आप जो भी इच्छा लेकर स्नान करेंगे, आपकी इच्छा हर हाल में पूरी होगी। यदि निष्काम भाव से स्नान करेंगे तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। बंधुओं, स्नान के बाद लड्डू गोपाल को स्नान अवश्य कराएं। हो सके तो पौष पूर्णिमा को उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं, ऊनी वस्त्र पहनाएं, धूप दीप उनके सामने जगाएं, लड्डू गोपाल को भोग लगाएं, क्योंकि पूर्णिमा को एक साझा दिन माना जाता है। पूर्णिमा को ही माघ मास स्नान शुरू हो जाता है। बंधुओं, पौष मास पूर्णिमा को ही स्नान के बाद हाथ में जल, फूल, चावल लेकर प्रार्थना करें, हे भगवान श्री हरि, मैं आपके निमित्त माघ मास स्नान का संकल्प ले रही हूँ या ले रहा हूँ, मेरे इस स्नान को बिना किसी विघ्न बाधा के पूर्ण करना। बंधुओं, ऐसा करने से आपको स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति होगी। बंधुओं, निर्णय सिंधु में कहा गया है कि कम से कम तीन दिन या एक दिन भी शीतल जल से आप स्नान करेंगे और गंगा जल और तिल मिलाकर स्नान करेंगे तो आपकी हर मनो इच्छा पूरी होगी। बंधुओं, माघ मास में ही षट तिला एकादशी आती है। षट तिला एकादशी के दिन आप तिलों के जल से स्नान कीजिए, काले तिल और काली गाय का दान कीजिए। इसका भी बहुत अधिक महत्व है। बंधुओं, माघ मास में ही मौनी अमावस्या आती है, जो कि बहुत ही पवित्र तिथि है। इसमें मौन रहकर स्नान करें और काले तिलों का दान करें। बंधुओं, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको गंगा जी के स्नान के बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है, तो वह मेरु के समान हो जाता है। बंधुओं, शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को बसंत पंचमी आती है, जिस दिन ज्ञान और बुद्धि की देवी माँ सरस्वती का पूजन किया जाता है। बंधुओं, माघ मास स्नान भगवान विष्णु को अति प्रसन्नता देने वाला है। जो मनुष्य भगवान विष्णु की प्राप्ति करना चाहते हैं, वे मनुष्य माघ मास स्नान अवश्य करें। माघ मास स्नान से मनुष्य को दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है, स्थिर लक्ष्मी और अच्छे सौभाग्य की प्राप्ति होती है। साथ ही मनुष्य के जाने अनजाने में किए गए पापों से उन्हें मुक्ति मिल जाती है। यदि मनुष्य का दुर्भाग्य उनका पीछा नहीं छोड़ रहा तो माघ मास स्नान से उनका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है। श्री हरि की प्राप्ति के लिए हर मनुष्य को माघ मास में स्नान जरूर करना चाहिए। और बंधुओं, माघ मास में कभी भूल कर भी कोई गलत कर्म ना करें, गलत वस्तुओं का सेवन ना करें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।